दोस्तों, आज हम bakery आइटम आपको दिखाने वाले हैं। कच्चा bakery आइटम जो होता है दोस्तों, उसी के बारे में बात करेंगे और दिखाएंगे दोस्तों और बताएंगे भी कि कितनी मार्जिन होती है दोस्तों। bakery आइटम में दोस्तों बहुत ही ज़्यादा मार्जिन होती है और यहाँ पर हम आपको दिखाने वाले हैं दोस्तों पेटीज के बारे में बताने वाले हैं दोस्तों। इस ये जो गत्ता है इसमें पेटीज भरा हुआ है, हम आपको खोल के दिखाते हैं दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, ये टोटल पेटीज ही भरा हुआ है पूरे गत्ते में। ये जो पेटीज है दोस्तों, पेटीज का जो दोस्तों ये देख सकते हैं, यहाँ से हम आपको एक पीस निकाल के दिखाते हैं। और ये देख सकते हैं दोस्तों, ऐसे जो मीठा पेटीज होता है ये दोस्तों बिकने वाला है, ये बिकता है, बहुत ही शानदार बिकता है दोस्तों। और इसकी मार्जिन क्या होने वाली है और एक पीस पे कितनी बचत है, दर्जन का क्या रेट है और पूरे गत्ते का क्या रेट है दोस्तों, यही हम बताएंगे दोस्तों। अगर जो आप हमारे वीडियो पे नए हैं तो दोस्तों चैनल को Subscribe करके और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, क्योंकि दोस्तों मैं wholesale से रिलेटेड price बताता रहता हूं, चाहे bakery हो, चाहे किराना हो, चाहे मेडिकल हो या अदर ग्रोसरी कोई भी product होता है दोस्तों, मैं wholesale price बताने का प्रयास करता रहता हूं। तो दोस्तों आप हमारे चैनल को Subscribe करके हमेशा के लिए अपडेटेड रह सकते हैं। दोस्तों ये जो पेटीज है आज इसी के बारे में हम बात करेंगे और बता रहे हैं कि दोस्तों ये क्या पड़ेगा। दोस्तों ये आमतौर पर पहले तो पंद्रह रुपये बिकता था, लेकिन जब रिफाइन की तेज़ी हुई या मैदा की तेज़ी हुई तो उसके बाद दोस्तों इसका रेट बढ़कर अट्ठारह रुपया हो गया, कहीं बीस रुपया हो गया। ये मिलने के हिसाब से आपको पंद्रह मिलता है, अट्ठारह मिलता है या बीस मिलता है, ये तीनों रेट। लेकिन अभी तो दोस्तों पंद्रह रुपया बहुत कम जगह बिकता है, ज़्यादातर रेट अट्ठारह रुपया या बीस रुपया हो चुका है। दोस्तों इसकी अगर जो ख़रीदारी की बात करें, पहले की ख़रीदारी सस्ती थी, लेकिन इस समय जो इसकी price पड़ रही है दोस्तों, ये लगभग दोस्तों आपको चौदह रुपये के आसपास में ये पड़ रही है। ये आपको एक पीस चौदह रुपये के आसपास में पड़ रही है। अगर जो आप गत्ता लेते हैं तो लगभग ये तेरह रुपये के आसपास पड़ेगी। अगर जो आप खुला में दर्जन या छः पीस लेते हैं तो ये चौदह रुपये पीस पड़ेगा। लेकिन अगर जो गत्ते में लेते हैं दोस्तों, ऐसे गत्ता ये चार दर्जन का गत्ता आता है और अड़तालीस पीस रहता है दोस्तों, ये गत्ते में लगभग आपको तेरह रुपये पड़ेगी। अगर जो तेरह रुपया खरीद के दोस्तों अगर जो आप अट्ठारह रुपया भी बेचते हैं तो पाँच रुपया पीस का आपको ज़बरदस्त मुनाफा होने वाला है। इससे बेहतर product दोस्तों हो नहीं सकता। दोस्तों bakery में माल कच्चा होता है, लेकिन उसको बिकने की चांस मतलब दोस्तों ज़्यादा रहती है और ख़राब होने के भी चांस बहुत ज़्यादा रहता है। दोस्तों इसकी मतलब ये जहाँ से मैंने लिया है उसने बताया कि इसको आप लगभग पैंतालीस दिन तक रख सकते हो अगर, लेकिन इसको आपको कंटिन्यू फ्रिज में रखना पड़ेगा और उसके बाद आप पैंतालीस दिन तक रख सकते हो। लेकिन दोस्तों ये पैंतालीस दिन बचेगा कहाँ, एक हफ्ते में दोस्तों ये पूरी की पूरी गत्ता समाप्त हो जाएगी। मेरा यही अनुमान है दोस्तों, ये पूरा का पूरा एक गत्ता ये समाप्त हो जाएगा एक हफ्ते के अंदर। अगर जो आप दोस्तों एक गत्ते बेच लेते हैं तो लगभग दोस्तों दो ढाई सौ रुपये आप आराम से बचा लेते हैं। अगर जो दुकान आपकी कहीं मस्त चौराहे पे और तेज़ी से बिकने वाला product है। दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ और बताएंगे दोस्तों wholesale से रिलेटेड price के साथ। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।